बहुत बहुत स्वागत है गाइज आपका आपके अपने platform ice cube education group पर। गाइज एग्जाम फोड़ो सीरीज हमारी चल रही थी, उसमें हम कर रहे थे टॉपिक वाइज देख रहे थे जहां से क्वेश्चन हर एग्जाम में बनते हैं, है ना। तो आज हम देखेंगे गाइज यहाँ पे कांग्रेस के प्रमुख अधिवेशन। ये आपका आइस क्यूब ऐप है, इसको याद से डाउनलोड कर लेंगे, यहाँ पे आपको बहुत सारा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, ठीक है। तो आज हम देखेंगे कांग्रेस के जो प्रमुख अधिवेशन है वहां पे उनकी स्थापना, उन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की, किस ईयर में हुए और उनकी क्या क्या विशेषताएं थी, ये सारी चीज देखेंगे। चलिए तो सबसे पहले देखते हैं अठारह में जब कांग्रेस की स्थापना हुई थी गाइस, तो कब हुई, कहाँ पर हुई थी पहली बार, तो ये स्थान क्या था, मुंबई। मुंबई में कांग्रेस की स्थापना की गई। इसके अध्यक्ष कौन थे, तो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। व्योमेश चंद्र बनर्जी जिनको डब्ल्यू सी बनर्जी भी कहते हैं। और कितने बहत्तर प्रतिनिधियों ने मिलकर जो है इसकी स्थापना की, या इसके पहले अधिवेशन में जो है सेवेंटी टू प्रतिनिधियों ने भाग लिया, ठीक है। क्वेश्चन बनता है वहां से। अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में हुआ कांग्रेस अधिवेशन, दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की। प्रतिनिधियों की संख्या बढ़कर चार सौ छत्तीस हो गई यहाँ पर, ठीक है। चलिए अठारह सौ सतासी में मद्रास में हुआ अधिवेशन, सैयद बदरुद्दीन तैयब जी ने इसकी अध्यक्षता की। ये क्यों इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यह प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे कांग्रेस के, ठीक है। पूछ लिया जाता है पहले कांग्रेस के मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, तो बदरुद्दीन जो सैयद बदरुद्दीन तैयब जी थे, ठीक है, याद रखेंगे। अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद में हुआ अधिवेशन, जिसके जॉर्ज यूले। ये क्यों इंपॉर्टेंट होता है, पूछ लिया जाता है कि पहले अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे कांग्रेस के, तो कौन थे, जॉर्ज यूले थे, तो याद रखेंगे प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। ओके, 1889 में मुंबई में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, जिसकी अध्यक्षता किसने की, सर विलियम वेदरबर्न ने, ठीक है। सर विलियम वेदरबर्न की प्रतिनिधियों की संख्या यहाँ पे अठारह सौ नवासी हो गई, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट नहीं है उसे छोड़ देंगे, ठीक है। चले नेक्स्ट है 1896 में कलकत्ता में अधिवेशन होता है, एम रहीमतुल्ला सयानी इसके अध्यक्ष थे। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया हमारा, ठीक है, हमारा राष्ट्रीय गीत पहली बार यही गाया गया अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में कांग्रेस के में, ठीक है। चलिए उन्नीस सौ छह का कलकत्ता अधिवेशन, उन्नीस सौ छह में भी कलकत्ता अधिवेशन होता है गाइस। दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की, ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे स्वराज शब्द प्रथम बार यूज किया किसने, दादा भाई नौरोजी ने की अध्यक्षता में पहली बार यहाँ स्वराज शब्द का यू, जो है प्रयोग यूज हुआ, प्रयोग हुआ, ठीक है, और मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, ठीक है। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे पहली बार स्वराज शब्द प्रयोग में लाया गया कांग्रेस के अधिवेशन में, और मुस्लिम लीग की जो है स्थापना भी हुई थी उन्नीस सौ छह में, इसीलिए उन्नीस सौ छह का कलकत्ता अधिवेशन इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अध्यक्ष कौन थे, दादा भाई नौरोजी थे, ठीक है। चलिए उन्नीस सौ सात में गाइस सूरत में अधिवेशन होता है कांग्रेस का, उन्नीस सौ सात का सूरत अधिवेशन कहते हैं। रास बिहारी घोष, रास बिहारी घोष ने इसकी अध्यक्षता की, ध्यान रखें घोष हैं, एक बॉस भी हैं, तो रास बिहारी घोष हैं। कांग्रेस का विभाजन हो जाता है और सत्र की समाप्ति हो जाती है, ठीक है। तो 1907 के सूरत अधिवेशन क्यों फेमस है, यहाँ पे कांग्रेस का विभाजन हो जाता है दो दलों में, गरम दल और नरम दल, ठीक है, उसको याद रखेंगे। 1908 में होता है डियर, 1908 में मद्रास में कांग्रेस का अधिवेशन होता है, रास बिहारी घोष इसकी ही अध्यक्षता करते हैं। कांग्रेस के लिए एक संविधान जो है बनाने की यहाँ पे मंशा प्रकट की जाती है, ठीक है। चलिए देखते हैं 1916 में होता है लखनऊ अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता एम जी मजूमदार करते हैं, एम जी मजूमदार, ठीक है। इसमें क्या होता है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग में जो है पैचअप हो जाता है, वो दोनों फिर से मिल जाती हैं। पहले उनका क्या हो गया था, ब्रेकअप हो गया था, एक तरीके से विभाजन हो गया था। और यहीं पे जो गरम दल और नरम दल में 1907 में सूरत विभाजन में कांग्रेस बट गई थी, यहाँ पे फिर एक हो जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है 1917 में कलकत्ता अधिवेशन, जो कि श्रीमती एनी बेसेंट, एनी बेसेंट की अध्यक्षता में हुआ था। ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये पहली महिला थी किसी भी कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला, महिला पूछ लिया जाए तो कौन है, एनी बेसेंट है, ठीक है। तो ये कलकत्ता में होता है, प्रथम महिला अध्यक्ष थी ये कांग्रेस की, ठीक है। नेक्स्ट है 1918 में दिल्ली अधिवेशन, 1918 में कहाँ होता है, दिल्ली में होता है। मदन मोहन मालवीय इसके अध्यक्ष होते हैं। नरम दल, नरम दल वालों जैसे एम एस एन बनर्जी का त्यागपत्र यहाँ पे दिया जाता है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है 1918 का दिल्ली अधिवेशन। 1920 में होता है गाइस नागपुर अधिवेशन, सी विजय राघवाचार्य जो हैं इसके अध्यक्ष होते हैं, इसकी अध्यक्षता करते हैं और कांग्रेस के संविधान में परिवर्तन, ठीक है, कांग्रेस के जो संविधान है उसमें परिवर्तन की यहाँ पे चर्चा होती है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। 1921 में अहमदाबाद में अधिवेशन होता है, जिसको 1921 का अहमदाबाद अधिवेशन कहते हैं। हकीम अजमल खान इसके कार्यकारी अध्यक्ष थे, अध्यक्ष सी आर दास जेल में कैद थे इसलिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो सी आर दास इसके जो अध्यक्ष थे एक्चुअल वो कहाँ थे, जेल में थे, तो इसकी अध्यक्षता हकीम अजमल खान ने उस समय पे की थी 1921 में। 1922 का गया अधिवेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, सी आर दास, चितरंजन दास इसकी अध्यक्षता करते हैं। स्वराज पार्टी का गठन होता है 1923 में, इसलिए इंपॉर्टेंट है। गाइस ये सारे ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैंने डाले हैं, जहां से क्वेश्चन बन चुके हैं वो सारे मैंने अधिवेशन यहाँ पे डाले हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं 1923 में दिल्ली में अधिवेशन होता है कांग्रेस का, अबुल अबुल कलाम आजाद इसकी अध्यक्षता करते हैं और ये सबसे कम उम्र के अध्यक्ष थे कांग्रेस के। अगर पूछ लिया जाए कि सबसे कम उम्र के सबसे यंग जो है अध्यक्ष कौन थे कांग्रेस के, तो कौन थे, अबुल कलाम आजाद थे। 1924 क्यों इंपॉर्टेंट है, बेलगांव में होता है और ये एकमात्र अधिवेशन है जिसकी अध्यक्षता गांधी जी करते हैं। तो अध्यक्ष कौन थे गाइस, गांधी जी थे इसमें, ठीक है। अब 1925 में कौन आती है, सरोजनी नायडू कानपुर अधिवेशन। 1925 में कांग्रेस का अधिवेशन होता है कानपुर में, जिसकी अध्यक्षता करती हैं सरोजनी नायडू और ये प्रथम भारतीय महिला हैं जो कांग्रेस की अध्यक्षता करती हैं, ठीक है। 1927 में मद्रास अधिवेशन मद्रास में होता है, M A Ansari, M A Ansari इसके अध्यक्ष होते हैं। जवाहरलाल नेहरू के आग्रह पे पहली बार स्वतंत्रता प्रस्ताव पारित किया गया था यहीं पर, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है। 1927 में पहली बार स्वतंत्रता प्रस्ताव पारित किया गया था। 1928 का कलकत्ता अधिवेशन कांग्रेस कांग्रेस का होता है, इसकी अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू करते हैं। प्रथम अखिल भारतीय युवा कांग्रेस की यहाँ पर क्या है, बैठक होती है, स्थापना होती है, ठीक है। अब देखते हैं उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन होता है, इसको लाहौर अधिवेशन कहते हैं। उन्नीस सौ उनतीस का कांग्रेस का जवाहरलाल नेहरू इसकी अध्यक्षता करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया जाता है, मतलब भारत यहाँ पर प्रस्ताव पारित कर देते हैं कांग्रेसी के, हमें पूरे तरीके से अब स्वराज चाहिए, स्वतंत्रता चाहिए, ठीक है। चलिए 1931 में कराची अधिवेशन होता है। 1931 में कराची अधिवेशन होता है लॉर्ड इरविन के समय में। वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल इसकी अध्यक्षता करते हैं। और ये क्यों इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ पे मूल अधिकारों तथा राष्ट्रीय आर्थिक नीति का प्रस्ताव पारित किया जाता है, ठीक है, हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनके लिए। चलिए 1934 में मुंबई अधिवेशन होता है कांग्रेस का, जिसकी अध्यक्षता राजेंद्र प्रसाद करते हैं और यहाँ पर कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन होता है इसी टाइम, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ सैंतीस में फैजपुर अधिवेशन होता है गाइस, इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू करते हैं और ये क्यों इंपॉर्टेंट है, पहली बार गांव में ये हुआ था अधिवेशन, ठीक है, इसीलिए यहाँ से क्वेश्चन बन चुका है। पूछा जाता है कि पहली बार गांव में कौन सा अधिवेशन हुआ कांग्रेस का, तो कौन सा हुआ, फैजपुर अधिवेशन, जो कि उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। उन्नीस सौ अड़तीस और उन्नीस सौ उनतालीस, देखिए उन्नीस सौ अड़तीस में हरिपुरा अधिवेशन हुआ, कहाँ पर, हरिपुरा में हुआ, सुभाष चंद्र बोस ने इसकी अध्यक्षता की गाइस, ठीक है। अगला होता है उन्नीस सौ उनतालीस में ये त्रिपुरी अधिवेशन है, इसमें भी सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष बने थे, लेकिन बाद में उन्होंने क्या किया, मतभेद के चलते गांधी जी के जो प्रतिनिधि थे वो थे पट्टाभी सीतारमैया, है ना, तो गांधी जी उनको खड़ा करना चाहते थे जो है अध्यक्ष पद के लिए, लेकिन यहाँ पे बॉस ही जीत जाते हैं, तो बॉस क्या है, इस्तीफा दे देते हैं। उसके बाद राजेंद्र प्रसाद जो है इसमें फाइनली अध्यक्ष कौन बनते हैं, राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। चलिए <clears throat> नेक्स्ट है हमारा 1941 से 45। अब गाइस 1941 से 45 तक का अधिवेशन देखते हैं। चलिए 1941 से 45 तक अधिवेशन ही नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, ठीक है, तो अधिवेशन यहाँ पे 1941 से 45 तक कोई अधिवेशन नहीं हुआ, तो यहाँ पे परमानेंट जो है पाँच से पाँच छः साल के लिए कौन, अबुल कलाम आज़ाद अध्यक्ष बने रहे थे, जिनको कहते हैं कि सबसे लंबे समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष कौन रहे थे, तो अबुल कलाम आज़ाद ही रहे थे, ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था इस समय। 1946 में मेरठ अधिवेशन होता है गाइस, मेरठ में जीवट राम भगवान दास कृपलानी, ठीक है, जेबी कृपलानी जिनको कहते हैं, वो उसकी अध्यक्षता कर रहे थे। और उन्नीस सौ सैंतालीस जब भारत आज़ाद हुआ था उस समय दिल्ली में अधिवेशन होता है, जिसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे गाइस, राजेंद्र प्रसाद कर रहे थे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।